नमस्कार मैं अफशा खान आप देख रहे हमारे साथ 24 रा स्टुडी निर्ज चैनल सिनीमा घर 15 से खुलेंगे एक सीट छोड़ कर बैचना होगा करोना महामारी के चलते 7 महीने से बन सिनीमा घर 15 अक्टूबर से 50 फीस्ती शमता के साथ खुल जाएं दर्शकों के बीच एक सीट खाली छोड़ी जाएगी और हॉल के अंदर पूरे समय मास्क पहनना जरूरी होगा केद्र सरकार के प्रोटोकॉल के तहत मल्टिप्लेक्स और सिंगल स्क्रीन सिनिमा घरों में 50 स्वी फीस्ती दर्शकों को बैठने की अनुमती होगी एक कुरसी छोड़ कर बैठने की ववस्था की जाएगी मास्क और सैनिटाइजर अनुवारे होगा करोना से बचाव पर एक मिनट की फिल्म दिखाना और इसके बारे में घोशना करना अनुवारे होगा एक शोड़ खतम होने के बाद पूरा हॉल सैनिटाइज करना होगा तभी दूसरा शोड़ शुरू होगा उचित वेंटिलेशन सुनेशित करना होगा इसी का तापमान 23 डिग्री से अधिक होना चाहिए टिक्टो की ऑनलाइन बिक्री को बढ़ावा दिया जाएगा लेकिन सिंगल स्क्रीन थेटर में टिकट काउंटर खोले जाएंगे बुद्वार को 24 आस टुडे नियोश चानल की टीम बदोही जिले के गोपी गंच स्थित धन तुलसी सिनेमा हॉल पहुँची वहां के लोगों ने बताया कि सरकार ने जो गाइडलाइन जारी की हैं उनका हम पालन करेंगे करोना वाइरस के कारण साथ महीने से सिनेमा हॉल बंद पड़े हुए थे जो की अब खुलने जा रहे हैं भदोही से नितेश श्रिवास्तफ की रिपोर्ट इसके लिए हम लोग सरकार से यहीं करना जाते हैं कि जो भी वो गाइडलाइन चालू किये या वह भी जो की चालू किये आपका क्या नाम है अपका आधे तिवारी नमस्कार नीरा चिवास्तो जी मुझे पंदर तारिक से सिनेमा हॉल खुलने की खबर लगी मुझे इसे मुझे पढ़ाई भी करना अच्छी बात है पर मुझे टाइमिंग से काम करना पड़ेगा चिनेमा खुलके हमारी कंट्री जो है देश इंडिया उसमें बहुत अच्छा काम किया और सतर्क और साधानी वरकना हमारे नंबर वन को काम रहेगा हम एक सीट छोड़े एक सीट प इंडिया यह जोwheel काम भी करना है